नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस आनलाइन मंच पर Computer GK के questions को हम लोग continue करेंगे कल के part में हम लोगोंने 25 questions किये थे उनका description देखा था सभी बहुत important questions थे अगर आपने नहीं देखा है उसको किसी भी बज़े से तो आप जरूर देख लीजिए क्योंकि आने वाले lower PCS के exam और जो भी exam आएंगे UPTSC के यहाँ तक की PCS में भी सभी जगे computer और related technology से question पूछे जाते हैं मैंने कल के वीडियो में भी आप से अंडूद किया था कि जो लोग भी हमारे viewers हैं, subscribers हैं वो please जो है हमारा decode exam का app, mobile app, android app अपने mobile पे download कर लें, उसमें login कर लें और वहाँ पर जो है आपको test provide है, free demo test उसकी PDF है, आप उसको जरूर attempt करें, UPTSC pre 2019 के लिए और आपको लगता है कि हमारा जो test है, उसकी quality अच्छी है और content जो है, उसमें आपको संपूरता के साथ जो है पूरी ब्याख्या से दिया जा रहा है, तो आप हमारे test program से जुर सकते हैं ये कुल 25 test इसमें आपको provide कराया जाएंगे जिसमें जो है subject wise test भी हैं, चार जो है test current affairs के हैं और उसके अलावा full test हैं तो ये सभी जो है, बहुत important questions पर बेश्ट पूरी ये series होगी जिसमें लगबग 3050 प्रस्ट होंगे और demo test की अगर आपको PDF ना मिली हो अब तक तो या तो आप सीधे app से जो है login करके ले ले, नहीं तो इस वीडियो के description box में भी demo test की PDF है जो लोग lower का exam देने जा रहे हैं, वो तो जरूर इसको पर ले क्योंकि पूरा GS के जो है, जो important questions है, डेड़ सो और उनकी ब्याख्या जो है, आपको इसमें एक बार revise करने को मिल जाएगी, तो अगर आपको कोई भी असुविदा होती है, हमारी test series से जुड़ने पे तो आप जो है, PCS 2019 लिखकर इस number पर, यानि 9506742546 पर WhatsApp कर दीजिए, आपकी जो है, सहायता की जाएगी, या आप हमको जो है, office time में call भी कर सकते हैं, तो अब आपका ज़्यादा समयना लेते हुए, सीधे हम जो है, अपनी आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले, question number 26 आपके सामने आ गया है, प्रोग्रामिंग में कुछ कतनों की बार-बार पुन्रवरती, यानि जब कोई प्रोग्रामिंग की जाती, उसमें कोई भी कतन है, तो उसको अगर बार-बार एक के बार एक जो है, उसको repeat किया जाता है, तो इस प्रिक्रिया को technical terms में क्या कहते हैं, इस प्रिक्रिया को हम क् लूोपिंग कहते हैं अब लूपिंग किसी भी चीज की हो सकति है,ाँडियो को बार बार जो है repeat करना video को या टेक्स्ट को तो इस तरह से जो है और लूपिंग जो है, chili multi media की एक। निक है यानि जो multimedia की एक technology है जिसके द्वारा बार बनाए गए animation clip को बार बार प्रियोग किया जा सकता है तो दागन के लिए किसी किरदार को चलते हुए दिखाने के लिए उसकी एक ही clip को जो है एक के बाद एक लगाते जाएंगे तो looping के माध्यम से उसको हम ऐसा रिखा सकते हैं कि वो चला है तो multimedia और animation इनमें जो है looping का प्रियोग ज़्यादा होता है internet technology के आरम में internet page तैयार करने के लिए कौन सी भासा का प्रियोग करते हैं important question है पूछा भी जा चुका है तो internet जो प्रारंभिक page होता है वो html होता है html का full form क्या होता है आप सभी को पता होना चाहिए hypertext markup language पूछा भी जा चुका है विविन एक्जाम में और ये एक code या भासा है जिसका उप्योग website बनाने के लिए किया जाता है html language का प्रयोग internet प्रत्योकी के आरम में internet page तैयार करने के लिए किया जाता अगला प्रस्त आपके सामने आ गया 28 स्वा प्रस्त है ये series का तो आपको इसमें बताना है कि कौन सा एक input device नहीं है ध्यान दीजेगा input device नहीं है ये आपको बताना है तो इसमें से scanner क्या है input device है जो कि आप उसमें से ग्रैफिक्स को या किसी भी पेपर को स्कैन करते हैं बाहर से देते हैं input जो आइस्टिक भी जो है gameplay करते समय यूज होता है वो भी input device है plotter क्या है plotter जैसे flags छपते हैं बड़े-बड़े holding banner के लिए तो उनकी जो printing होती है वो plotter पर एक तरह का यह बड़ा printer है तो printer होता क्या है output device होती है इसलिए इसमें से plotter ही output device है इस तरह से उसका उत्तर जो है सी सही हो जाएगा तो आप कुछ जो है output devices के उदारण आप यहाँ देख लेते हैं पहले input की बात करते है keyboard, mouse, scanner, joystick यह सभी क्या है input devices है output क्या है monitor जैसे LED, LCD, CRT, printers, सभी टाइप के plotters, projector, LCD, projection panel, computer, output, microfilm यानी com com का full com यार रखिएगा computer output microfilm जिसको हम com कहते हैं speakers, headphones, visual display units, microfeet यह सभी जो है क्या है output devices है computer के छेतर में उभर रही नई technology इन में से कौन सी है तो आज कल जो है जो सबसे latest technology है वो क्या है parallel processing system इसमें क्या इसकी importance है parallel processing system वही system है जिसका इस्तमाल करके super computers जो है काम करते हैं यानि एक साथ कई सारे CPU को जोड़ दिया जाए तो ये जोड़ना networking की तरह नहीं यानि उसके जो प्रोसेसर है वो एक ही जो है समस्या पर काम करें एक ही गढ़ना को सभी प्रोसेसर मिलके एक साथ काम करें उसको हम जो है multi parallel processing system कहते हैं तो जो super computer है उसकी technology ECP based होती है इस प्रस्ण का मूल उद्देश जो है यह है अगला computer के संदर में stored program की अधारना सबसे पहले किसने प्रस्तुत की थी तो computer के संदर में stored program की अधारना जान वान न्यूमैन के द्वारा प्रस्तुत की गई थी और यह अधारना इसका year भी देख लीजिए 9040 के दसक में बैग्यानिक जान वान न्यूमैन ने इसको प्रस्तुत किया था computer के लिए IC chip प्राया किस पदार से बनती है तो IC chip आप जानते हैं किस पदार से बनती है silicon से silicon से IC chip बना जाता है silicon क्या है एक chemical element है जिसका परमाडू क्रमान कितना होता है 14 होता है और ये अधिक्तर अर्द चालक यानि semiconductor devices का एक प्रमूख घटक होता है computer की IC chip या micro chip इसी तत्व की बनी होती है अगला प्रस्द भारत का पहला computer कहां इस्थापित किया गया था ये computer के इतिहास संबंदित है भारत का पहला computer कहां इस्थापित हुआ था भारती सांखे की संस्थान यानि Indian Estatical Institute यानि कलकाता में किस वर्स इस्थापित हुआ था ये भी आपको पता होना चाहिए था तो ये इस्थापित हुआ है 1952 में सबसे पहले और 52 में जो है ये एक analog computer लगाया गया था जो भारत का प्रथम computer हुआ था लेकिन अगर question आपको इस तरह से आ जाए कि भारत में computer युक्की वास्त्रीक सुरुवात किस वर्स से मानी जाती है तो इसका इत्तर क्या होगा computer युक्की भारत में वास्त्रीक सुरुवात जो है 1956 से मानी जाती है जब भारती सहस्ति संथान कोलकता में भारत का प्रथम electronic digital computer जिसका नाम था HEC2M इसको इस्थापित किया गया था तो यहां से जो है भारत का वास्त्रीक सुरुवात मानी जाती है एक byte कित से बनता है आप सभी जानते हैं एक byte में क्या होता है 8 bit होते हैं तो computer के संदर में byte digital सुचना की एक unit होती है एका ही होती है एक byte बराबर 8 bit होता है आगे चलें एक किलो बाइट की बात करें यानि 1 kb बराबर 1024 byte 1 megabyte यानि 1 mb बराबर 1024 kb यानि किलो बाइट अगला प्रस्न निमलिखित में से कौन एक input device नहीं है उसी तरह का लगभग लगभग question है input device इसमें से कौन सा नहीं है plotter बाकी क्या क्या दिया है magnetic ink character recognition यानि M I C R इसको micro कहते हैं micro code आप जानते हैं का पर bank के संदर में चेकों पर प्रियुक्त होता है optical mark recognition जिसको OMR कहते हैं आप लोग OMR seat पर पेपर देते हैं exam का और barcode reader जो जो है supermarkets वगएरा में barcode को read करने के लिए बना जाता तो ये सभी क्या है input devices और इसमें जो plotter है ये बड़ा printer होता है ये output device का उधारण है अगला group wear क्या होता है group wear क्या होता है group wear जो है एक software है अब ये किस प्रकार का software है तो group wear एक ऐसा computer software है जो लोगों को एक दूसरे से दूर होते हुए भी एक साथ सामुहिक रूप से कार करने का आउसर प्रदान करता यानि जो remote computing या cloud computing होती है उस अभी जो है इसके अंतरगत आ जाते हैं DTP बहुत famous term है computer के संदर में DTP का full form क्या होता है desktop publishing तो desktop publishing जो है जो जिते भी publishing के काम होते हैं उसके लिए जो है use किया जाता है computer में अब एक परिच्छा में जो है पूछा गया था desktop publishing के मुखे अब यहों कौन कौन से होते हैं साथ UP PCL का कोई exam था तो यह भी जान लीजिए इसके लिए आपको एक PC चाहिए page layout करने के लिए जो है या था दस था प्राप्ति यानि WYSYG software इसका full form क्या होता है what you see is what you get what you see is what you get और अच्छी गुडवत्ता वाला यह अच्छी quality का एक printer चाहिए तो यह तीन मुक्यावश्यक अंग है dpt के लिए desktop publishing के लिए GIS का full form क्या होता है आसान है सारे आप सब देखी देहन से बताईए GIS का full form क्या होता है geographical information system geographical information system GIS का full form होता है software को एकिकत करके भवोलिक संदर्व रचनाओं के लिए आक्रे एकत करना उनका प्रबंदन करना उनकी अनालिसिस करना यह सबी जो है geographical information system के अंतरगत किया जाता है ROM ROM read only memory के सभी रूपों को और क्या कहा जाता है तो इन में से और क्या कह सकते हैं इसको हम firmware क्यों कहते हैं firmware क्यों कहा जाता है तो ROM के सभी रूपों को firmware भी कहा जाता है इसे एक software ना कहकर firmware कहने का मुखिकारण यह है कि computer को start करते ही या computer के बिभिन घटकों की जाच करके यानि जितने भी उसमें hardware हैं, software हैं सबको जो है जाचता है आप देखते हैं जब computer की booting होती ही शुरुवात में उस समय जो यही प्रक्रिया चले होती है और यह सुनस्चित करता है कि इसके सभी अंग ठीक ज़र से काम कर रहे हैं या थवा नहीं, इसलिए इसको जो है firmware भी कहा जाता है API, API का full form क्या है? API का full form क्या हो गया? Application, Program, Interface तो full form जो है वैसे भी बहुत ज़्यादा पुछे जाते हैं exam में आगे चलते हैं अगला question आम तर पर उप्योग किये जाने वाली floppy disk जो है floppy disk आपको देखने को भी नहीं मिलती है क्योंकि अब प्रचलन से बाहर हो गई है floppy disk का storage छमता, जो normal floppy disk होती थी उसकी storage समता कित्ती होती थी तो normal floppy disk की storage समता 1.44 MB उस समय होती थी और वर्तमान में यह खतम हो चुकी है लगबग इसलिए इनको floppy disk क्यों कहते थे को कि यह लचीले खोलों में अनि floppy's में इसको रखा जाता था PSW इसका full form बताईए PSW क्या होता है program status word तो program status word जो है PSW हो गया आगे चलते हैं router निमलिखित में से किस layer में प्रियोक्त की जाती है तो यह OSI से related है अब हम इसको देखते हैं तो router इन में से network layer में जो है प्रियोक की जाती है अब इससे भी जो है जुड़े कुछ questions आते हैं इसके बारे में जानेंगे router जो है network layer में प्रियोक्त की आती ही यह OSI यानि open system interconnection OSI जो है model भी होता है इसमें 7 layers होती है अभी आगे जो है इसको हम दिखाते हैं तो OSI का तीसरा layer है जो कि subnet के operation को control करता है यह इन चीज़ों से संबन्दिश setting और option को manage करता क्या-क्या network addressing, subnetwork और interworking अब यह जो है आपके सामने OSI का 7 layer का model है तो एक एक करके हम देखते हैं physical layer, data link layer, network layer जो इस question ने पूछा गया था transport layer, session layer, presentation layer और application layer यह इसके 7 layer है बस इससे ज़्यादा इसमें नहीं पूछा जाएगा आपको बिल्कुल यह पता होना चाहिए कि OSI में 7 layer होती है अगला प्रसने कि यह निमलेखित में से किस memory को प्रति सेकेंड कई मदों को नवीनी करत करना चाहिए तो इससे पहले भी मैंने आपको बताया था कि जो dynamic RAM होती है इसको बार बार refresh करने की आवशकता होती है क्योंकि इसका इस पे जो storage होता है वो कुछ millisecond के लिए होता है इतना ज़्यादा volatile होता है तो computer memory को मुख्यूरूप से दो भागों में बाटा जाता है RAM तथा ROM ये हम लोग जानते है Random SS memory और read-only memory read-only memory जो है इस्थाई memory होती है permanent और RAM कैसी होती है आ इस्थाई memory होती है RAM को फिर से बाटते है primary dynamic RAM तथा secondary static RAM dynamic RAM को आपने data को बनाया रखने के लिए प्रतिसेकेंड कई मदों को नवीनी करत करना चाहिए जिसको आप लोग कहते है refresh करना और static RAM को ऐसा करने की आउशकता नहीं होती है RAM क्या होती है volatile memory होती है यानि वो इस्थाई नहीं होती है light चली जाएगी तो जो है जो भी चीजे RAM पे संग्रहीत होती है store होती है वो खतम हो जाएगी निमलेखित में से कौन computer में इस्थाई रूप से data संचित करता है तो इस्थाई रूप से कौन से data संचित करेगा ROM अभी बात हुई थी read only memory ये computer की permanent memory होती है आगे चलते हैं इनमें से कौन सी computer की भासा नहीं है FORTRAN computer की भासा है PASKAL computer की भासा है COBOL भी है अंग्रेजी क्या है rians insult computer की भासा नहीं है अग्रेजी bowl char और लिखने की भासा है अगला प्रस्न देखते हैं computer सबदावली में यानि computer की dictionary में bug सब्द यूज किया जाता है तो bug का क्या अभिप्राय होता है इसमें से आपको बताना है तो कोई भी error जो किसी program में होती है उसको हम computer की उसमें जो है क्या कहते हैं bug कहते हैं software bug किसी computer program या पढ़ाली की यसी तुर्टी दोस गलती है जो गलत या अप्रत्यासित परड़ाम देती है इसके अनिचपेती तरीके से ब्योहार करने का कारण बनती है एक ऐसा program जिसमें बड़ी संख्या में bug पा जाते हैं उसे बगगी कहते हैं अगला प्रस्ण Unix operating system को आम तोर पे किस रूप में जाना जाता है तो Unix operating system का ऐसा system होता है ये multi user operating system होता है जो इसकी सबसे बड़ी विसेशता होती है Unix एक उचिस्तरी programming भासा है यानि high level programming language है और ये ऐसा पहला operating system था जो high level programming language में लिखा गया था और ये programming किस पे की गई थी C program पे की गई थी C language पे की थी ये multitasking वा multi user operating system है Unix जो OS होता है वो बहुँ प्रयोकता है यानि multi user multitasking कई लोग एक साथ काम कर सकते हैं और एक से अधिक काम कर सकते हैं Software application के संदर में CRM क्या है तो software में CRM का मतलब होता है Customer Relationship Management जो जो है ब्यावसाहिक उसमें प्रयोग होता है अगला प्रस्ण नेम लेकित में से कौन सा प्रस्तुती आलेक software है इंगलिस में पढ़ते हैं इसको which of the following is a presentation graphic software यानि जिसपे हम presentation तयार कर सकते हैं तो बहुत आसान है MS PowerPoint जिसपे मैं आपको इस समय पढ़ा रहा हूँ यही वो प्रोग्राम है जिसपे presentation की है तो MS PowerPoint जो है एक presentation software है जो Microsoft Office का ही एक अवेव है PowerPoint के उप्योग कहां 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 किया सकते हैं ब्यावसाई का अनप्रियोग हो सकते हैं जैसे प्रस्तुती करल करने के लिए presentation की slide बनाना animation तयार करना सामान उप्योग के लिए art gallery के द्वारा कलात्मक जो है designer slides तयार करना और ब्यावसाई जगत में यानि commercial user जगत देखा जाए इसका तो इस पे जो है जित्ते भी industry होती है या जित्ते भी companies होती है उसमें इनमें training का काम जो है training में इसको लाया जाता है तो इस series का last question देखते हैं worm का full form क्या है what is worm तो write once read many यानि एक बार लिखिए कई बार पढ़िए write once read many जो है ये इसका full form हो गया है worm एक data storage device है जिसमें कोई भी सुचना एक बार लिखने के बाद बदली नहीं जा सकती है तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने दो पार्ट में computer के पूरे 50 questions और उनसे जुड़ी होई व्याख्या जो महत्पूर हो सकती है आपके exam के point of view से उसको देखा तो इसको एक बार revise भी कर लिजिएगा और आपका score क्या रहा अगर आप साथ साथ जो है अपना number दे रहे हो टिक कर रहे हो तो बताईएगा जरूर आज के इस वीडियो में इत्ता ही नमस्कार धन्यवाद